सभी को नमस्कार। अभिज्ञान शाकुंतलम का हम अध्ययन कर रहे हैं। तीन अंकों का अध्ययन कर लिया है। चौथा अंक पढ़ेंगे। चौथा अंक अभिज्ञान शाकुंतलम ही नहीं, अपितु संस्कृत साहित्य का सर्वश्रेष्ठ अंक है। इसके बारे में एक सूक्ति भी प्रसिद्ध है। काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला तत्रापि च चतुर्थ अंक तत्र श्लोक चतुष्टयम। अर्थात काव्यों में नाटक रम्य होता है और नाटकों में भी सर्वश्रेष्ठ नाटक है अभिज्ञान शाकुंतलम। और उस अभिज्ञान शाकुंतलम में भी चौथा अंक सर्वश्रेष्ठ है और चौथे अंक में भी चार जो श्लोक है वे सर्वाधिक रमणीय है। तो अब तक तीन अंकों में हमने यह पढ़ा है कि शकुंतला और दुष्यंत का गांधर्व विवाह हो चुका है। भारतीय संस्कृति के अनुसार आठ विवाह माने गए हैं। उनमें एक है गांधर्व विवाह, जिसे आजकल प्रेम विवाह या लव मैरिज कहा जाता है। तो शकुंतला के जो पिता हैं कण्व ऋषि, जिनका पालन किया है कण्व ऋषि ने शकुंतला का, वे तीर्थ के लिए गए हुए हैं और उनकी अनुपस्थिति में शकुंतला और दुष्यंत ने गांधर्व विवाह कर लिया है। अब दुष्यंत अपनी राजधानी में लौट चुके हैं और शकुंतला को यह कहकर गए हैं कि आपको शीघ्र ही ससम्मान राजधानी में बुलाया जाएगा। वहाँ आपको अन्य रानियों की तरह ही सम्मान दिया जाएगा और उनमें भी विशिष्ट सम्मान दिया जाएगा। और शकुंतला इस समय गर्भवती भी है। तो हम अब चौथा अंक पढ़ेंगे। तो अपनी सखियों के साथ शकुंतला बैठी है। उनकी सखियां हैं प्रियंवदा और अनसुईया। और उस समय शकुंतला मन ही मन अपने प्रियतम दुष्यंत का मनन कर रही है और वह उनमें खोई हुई है, उनको और कोई होश नहीं है, केवल और केवल दुष्यंत का ध्यान है।
तो उसी समय दुर्वासा ऋषि आते हैं और दुर्वासा ऋषि के बारे में कहा जाता है कि वे बहुत जल्दी क्रोधित हो जाते हैं और जल्दी से क्षमा नहीं करते हैं और तुरंत साप दे देते हैं यदि उनके सम्मान में कोई कमी करता है तो। तो अब शकुंतला अपने प्रियतम में खोई हुई थी तो उन्होंने, शकुंतला ने ऋषि का सम्मान नहीं किया और देखा ही नहीं ऋषि को तो ऋषि क्रोधित होते हैं और शकुंतला को साप दे देते हैं। क्या कहते हैं साप में, वह हम इस पद्य में पढ़ेंगे। विचिन्तयन्ति यम अनन्यमानसा तपोधनं वेत्सि न माम उपस्थितं स्मृष्यति त्वां न स बोधितो अपि सन् कथां प्रमत प्रथम कृताम इव। एक बार फिर देखते हैं। विचिन्तयन्ति यम अनन्यमानसा तपोधनं वेत्सि न माम उपस्थितं स्मृष्यति त्वां न स बोधितो अपि सन् कथां प्रमतः प्रथम कृताम इव। अन्वय, अनन्यमानसा यम विचिन्तयन्ति त्वं उपस्थितं तपोधनं मां न वेत्सि सः प्रमतः प्रथमं कृताम इव बोधित अपि सन् त्वां न स्मृष्यति। अनुवाद, अनन्यमानसा एकाग्रचित्त होकर के, यम जिसको, विचिंतयन्ति जिस व्यक्ति का ध्यान कर रही हो, एकाग्रचित्त होकर जिस व्यक्ति का तुम ध्यान कर रही हो, उपस्थितम तपोधनम और उपस्थित हुए तपस्वी, माम न वेत्सी मुझको मेरी ओर ध्यान नहीं दे रही हो, मुझको देख नहीं रही हो, मेरी ओर ध्यान नहीं दे रही। क्या कह रहे हैं दुर्वासा कि जिस व्यक्ति को तुम एकाग्र चित्त होकर के याद कर रही हो, जिस व्यक्ति का तुम ध्यान कर रही हो और उपस्थित हुए आपके पास स्वयं चल करके आए हैं, तपोधनम तपस्वी है, और वो तपस्वी कौन? मैं हूं, अर्थात दुर्वासा हूं। दुर्वासा जैसे तपस्वी को तुम देख नहीं रही हो, तो जिसका तुम मनन कर रही हो, सह वह प्रमत्तः प्रथमं कृताम इव। प्रमत्तः अर्थात पागल व्यक्ति, प्रथमं कृताम इव पहले कही हुई बात को बोधित अपि सन याद दिलाए जाने पर भी, याद करवाए जाने पर भी त्वाम न स्मृष्यति, तुमको याद नहीं करेगा। दुर्वासा ऋषि ने शकुंतला को शाप दे दिया दे दिया है कि हे शकुंतला, तुम जिस व्यक्ति का एकाग्रचित्त होकर के मनन कर रही हो और मुझ तपस्वी का ध्यान नहीं कर रही हो, मुझ तपस्वी का अपमान कर रही हो जो तुम्हारे पास उपस्थित हुआ है, ऐसे तपस्वी का तुम अपमान कर रही हो, इस कारण जिसका तुम मनन कर रही हो वह व्यक्ति पागल व्यक्ति के समान, जैसे पागल व्यक्ति पहले कही हुई बात को भूल जाता है और बार बार उनको जब हम याद करवाते हैं, याद दिलाते हैं, तो भी वह याद नहीं करता है। पागल व्यक्ति के याद नहीं रहता है पहले क्या कहा था। उसी प्रकार वह दुष्यंत तुमको भूल जाएगा कि मैंने इससे गांधर्व विवाह किया था, और बार बार याद दिलाए जाने पर भी वह याद नहीं करेगा। ऐसा साप दुर्वासा ने शकुंतला को दे दिया है। क्या कहा दुर्वासा ने कि तुम जिसको एकाग्रचित्त होकर के अनन्य मानसा मनन कर रही हो, जिसका तुम मनन कर रही हो, जिसको तुम याद कर रही हो, वह व्यक्ति तुमको पागल व्यक्ति की तरह भूल जाएगा। जैसे पागल व्यक्ति पहले कही कही हुई बात को भूल जाता है, बार बार याद दिलाए जाने पर भी उनके याद नहीं आती है, उसी प्रकार दुष्यंत के ये याद नहीं रहेगा कि मैंने शकुंतला से गांधर्व विवाह किया है। और यह साप क्यों दिया है दुर्वासा ने? क्योंकि दुर्वासा ऋषि उनके द्वार पर जा चुके हैं, उनके पास खड़े हैं और वह उनकी ओर ध्यान ही नहीं दे रही है। उनका अपमान किया ऋषि का, इसलिए दुर्वासा ऋषि ने उनको उसको साप दे दिया शकुंतला को।
इसमें देखते हैं कौन सा छंद है और कौन सा अलंकार है। इसमें परिकर अलंकार है। परिकर अलंकार वहाँ होता है जहाँ पर किसी शब्द विशेष का प्रयोग किसी विशेष कारण से होता है, किसी विशेष अभिप्राय से होता है, वहाँ पर परिकर अलंकार है। और यहाँ पर वंशस्थ छंद है जिसमें प्रत्येक चरण में कुल बारह वर्ण होते हैं। तो अपने इस अंक का प्रथम पद्य पढ़ लिया है और अब आगे जो भी कथा वस्तु चलेगी उसमें इस पद्य का अर्थ महत्वपूर्ण रहेगा। आगे क्या घटनाक्रम होगा इससे आपको स्वयं ही पता चल रहा है। दुष्यंत शकुंतला को कहकर गए हैं कि शीघ्र ही आपको ससम्मान राजधानी में बुलाया जाएगा, वहीं आपका रानी अन्य रानियों के साथ सम्मान होगा। किंतु अब आप स्वयं सोचिए कि जब दुर्वासा जैसी दुर्वासा जैसे ऋषि ने शकुंतला को शाप दे दिया है कि जिसको तुम याद कर रही हो वह तुमको याद दिलाए जाने पर भी याद नहीं करेगा, तब आप स्वयं सोच सकते हैं कि आगे क्या होने वाला है। तो अभी इतना ही, शेष बाद में। धन्यवाद।